नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे class 10th के लिए सोशल साइंस यानी कि सामाजिक विज्ञान का मॉडल प्रश्न पत्र Set 3 को। देखिए, इस बार एग्जाम में 50% से लेकर 90% तक के क्वेश्चंस जो है आपका इस बार मॉडल सेट सही आ रहे हैं, इसलिए सभी को जो है मॉडल सेट देखना है। जेसीईआरटी द्वारा जितने भी मॉडल पेपर्स जारी किए गए हैं, term 1 के लिए 5 सेट और टर्म 2 के लिए 5 सेट, यानी कि कुल मिलाकर 10 सेट जो है जारी कर दिए गए हैं। तो सभी को देखना है, ठीक है। एग्जाम से पहले सभी को देखकर जाना है, क्योंकि एग्जाम में इस बार 50% से लेकर 90% तक के क्वेश्चंस जो है मॉडल सेट से ही आ रहे हैं। यह मॉडल पेपर प्रथम शाब्दिक परीक्षा 2021-22 के लिए है, यानी कि term 1 एग्जाम के लिए है। term 1 में सारे के सारे क्वेश्चंस आपका ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, ऑब्जेक्टिव यानी कि mcq के फॉर्म में होंगे। कुल प्रश्नों की संख्या रहेगा 40 और प्रत्येक प्रश्न के लिए मिलेगा आपको एक अंक, यानी कि कुल पूर्णांक रहेगा आपका 40। समय मिलेगा आपको 1 घंटा 30 मिनट। और इससे पहले हम लोग जो है Set 1 देख चुके हैं, Set 2 देख चुके हैं और Set 4 भी देख चुके हैं। तीनों वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तीनों वीडियोस को एक एक करके देख लीजिएगा, ठीक है। और बाकी बचा है आपका Set 5, तो Set 5 जो है कल जो है आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए इन 40 प्रश्नों को फटाफट देखते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला प्रश्न है आपका यहाँ पर, फ्रांस की क्रांति कब हुई? फ्रांस की क्रांति कब हुई? देखिए, फ्रांस की क्रांति जो है आपका 14 जुलाई 1789 को, 14 जुलाई 1789 को फ्रांस की क्रांति हुई थी। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि 1789 ईस्वी में फ्रांस में किसका शासन था, तो आपको आंसर देना है लुई सोलहवां। 1789 ईस्वी में फ्रांस में लुई सोलहवां का शासन था। क्लियर है? फ्रांस की क्रांति कब हुई आपको याद रखना है 14 जुलाई 1789। नेक्स्ट आपके सामने कि फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है? फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है? रूसो, रूसो को। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक के लेखक कौन थे, सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक के लेखक कौन थे, तो आपको आंसर देना है रूसो। नेक्स्ट आपके सामने कि बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर कब बना? बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर कब बना, तो आपको आंसर देना है 1871 ईस्वी को, ठीक है, 1871। नेक्स्ट आपके सामने, पहले तुम मनुष्य हो उसके बाद किसी देश के नागरिक या अन्य कुछ, यह कथन किसका है? पहले तुम मनुष्य हो उसके बाद किसी देश के नागरिक यह या अन्य कुछ, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है मैत्सिनी का है। ऑप्शन नंबर को आपका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की? विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की? तो देखिए, मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर होगा नगेंद्रनाथ बसु, लेकिन यहाँ पर ऑप्शंस में नगेंद्रनाथ बसु कहीं पर भी नहीं है। तो अगर आप में से किसी को पता है इस क्वेश्चन का आंसर तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट करके भी बता सकते हो। मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर होगा नगेंद्रनाथ बसु, लेकिन यहाँ पर ऑप्शंस में नहीं है। नेक्स्ट आपके सामने डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है?
डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Pandit Jawaharlal Nehru. Discovery of India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ख, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये आपका राइट होगा। नेक्स्ट है, यह कथन, यह किसका कथन है? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। किसका कथन है? ये सभी को पता है कि सुभाष चंद्र बोस का। यह क-, किसका कथन है? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, तो राइट आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट है, बंगाल का विभाजन कब हुआ? बंगाल का विभाजन कब हुआ? 1905 में, ये आपको याद रखना है। 1905 ईस्वी में जो है बंगाल का विभाजन हुआ था, 1905, ये आपको याद रखना है। संताल विद्रोह के नेता कौन थे? देखिए यहाँ पर ऑप्शन हैं, यहाँ पर बिरसा मुंडा, जतरा उरांव, तिलका मांझी, सिद्धू और कान्हू। तो संताल विद्रोह के नेता जो है झारखंड के सिद्धू और कान्हू हैं। ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर सही होगा, सिद्धू और कान्हू, ये आपका राइट होगा ऑप्शन नंबर घ। नेक्स्ट आपके सामने खिलाफत आंदोलन, खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? खिलाफत, खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हुए हैं इनमें से राइट होगा आपका मौलाना मोहम्मद अली और मौलाना शौकत अली, ये आपका राइट होगा ऑप्शन नंबर ख। ठीक है, नेक्स्ट है आपका जियोग्राफी से, ये हो गया आपका हिस्ट्री से 10 प्रश्न। अब नेक्स्ट रहेगा आपका प्रश्न संख्या 11 से लेकर 20 तक रहेगा आपका जियोग्राफी यानी कि भूगोल से। देखिए के सामने प्रश्न संख्या 11, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, उसे क्या कहते हैं? हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसका बनाने के लिए, जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है और जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, उसे क्या कहते हैं? संसाधन कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? संसाधन। भूमि निम्नीकरण में निम्नलिखित में से किसकी भूमिका नहीं है? भूमि निम्नीकरण में निम्नलिखित में से किसकी भूमिका नहीं है? वनों को, वनों का काटना, अति पशुचारण, खनन, मधुमक्खी पालन। देखिए वनों का काटना, अति पशुचारण और खनन, ये तीनों जो है, इस तीनों की भूमिका जो है, है ठीक है, भूमिका है, लेकिन मधुमक्खी पालन जो है यहाँ पर इसकी भूमिका नहीं है। भूमि निम्नीकरण में किसकी भूमिका नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन घ सही होगा, यहाँ पर मधुमक्खी पालन। नेक्स्ट है, भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग मैदानों के रूप में पाया जाता है? आपको याद रखना है 43%, ठीक है, 43% ये आपका राइट आंसर होगा। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर क में जो लिखा हुआ है 27%, ये हो जाएगा आपका पठार, पठारों के रूप में पाया जाता है। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पठारों के रूप में पाया जाता है, तो आपको आंसर देना है सत्ताईस प्रतिशत। ठीक है, ऑप्शन नंबर क में जो लिखा हुआ है सत्ताईस। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतों के रूप में पाया जाता है, तो आपको आंसर देना है तीस प्रतिशत। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, तीस प्रतिशत जो है पर्वतों के रूप में पाया जाता है और सत्ताईस प्रतिशत जो है पठार के रूप में पाया जाता है। तीनों को आपको याद रखना है। और तैंतालीस प्रतिशत जो है आपका मैदानों के रूप में पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सभी को याद रखना है, एग्जाम के लिए सभी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी के पास यह वीडियो पहुंच सके। नेक्स्ट है, लोहा अयस्क का किस प्रकार का संसाधन है? लोहा अयस्क का किस प्रकार का संसाधन है? अनवीकरणीय योग्य। ठीक है, अनवीकरणीय, ये आपको याद रखना है। लोहा अयस्क का जो है अनवीकरणीय है, जिसके निर्माण में जो है लाखों वर्ष लग जाते हैं एक बार खत्म होने पर। नेक्स्ट है आपका, गुलाबी सिर वाली बत्तख किन जातियों में शामिल है? गुलाबी सिर वाली बत्तख किन जातियों में शामिल है? दुर्लभ जातियां, संकटग्रस्त जातियां, सामान्य जातियां, लुप्त जातियां। तो इनमें से राइट होगा गुलाबी सिर वाली बत्तख जो है आपका लुप्त जातियों में जो है शामिल है। ऑप्शन नंबर घ सही होगा। भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारक कौन है? भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारक कौन है? यहाँ पर ऑप्शन हैं वन्य जीव के आवास का विनाश, वन्य जीव को मारना या शिकार करना, पर्यावरणीय पर्यावरणीय प्रदूषण एवं दावानल और उपरोक्त सभी। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इनमें से सभी हो जाएगा। ठीक है, भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारक तीनों हैं, तो ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन वनों की कटाई रोकने से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ख सही होगा, वनों की कटाई रोकने से। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? वनों की कटाई रोकने से। नेक्स्ट आपका, जल की कमी के क्या कारण है? अति शोषण, अत्यधिक प्रयोग, समाज के विभिन्न वर्गों में जल का असमान वितरण, ये तीनों सही, तो ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर राइट होगा। जल की कमी के कौन से कारण है? अति शोषण, अत्यधिक प्रयोग और समाज के विभिन्न वर्गों में जल का असमान वितरण। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है आपका कि टांका, टांका क्या होता है? देखिए टांका जो है पीने के पानी को संग्रहित करने का भूमिगत टैंक होता है।
पीने के पानी को संग्रहित करने का भूमिगत टैंक, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपके सामने प्रश्न संख्या 20 को ध्यान से देखिएगा। सन 2025 तक कितने लोगों के कितने लोगों के जल की कमी झेलने की भविष्यवाणी की गई है? 2025 तक कितने लोगों के जल की कमी जल की कमी झेलने की भविष्यवाणी की गई है? तो यहाँ पर आपको आंसर देना है 20 करोड़। ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? 20 करोड़। नेक्स्ट है आपके सामने, अब रहेगा आपका सिविक्स यानी कि नागरिक शास्त्र से रहेगा प्रश्न संख्या 21 से लेकर 30 तक रहेगा, 21 से लेकर 30 तक रहेगा आपका नागरिक शास्त्र से। देखिए आपके सामने कि हम किसी देश की प्रति व्यक्ति आय की गणना कैसे कर सकते हैं, हम किसी देश की प्रति व्यक्ति आय की गणना कैसे कर सकते हैं? तो कैसे कर सकते हैं? किसी देश की कुल आय को कुल जनसंख्या से भाग देकर कर सकते हैं। किसी देश की कुल आय को कुल जनसंख्या से भाग देकर जो है प्रति व्यक्ति आय की गणना कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ख सही होगा, ये आपको याद रखना है। किसी देश की कुल आय को कुल जनसंख्या से भाग देकर। वे देश वे देश की जिनकी 2017 में प्रति व्यक्ति आय बारह हजार छप्पन डॉलर प्रति वर्ष या उससे अधिक होती है, तो वह देश निम्न में से किस श्रेणी के अंतर्गत होगा? अविकसित होगा या विकसित या अर्धविकसित या विकासशील? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर विकसित हो जाएगा। ठीक है, 2017 में प्रति व्यक्ति आय बारह हजार छप्पन डॉलर प्रति वर्ष या उससे अधिक होती है, तो वह देश वह देश निम्न में से किस श्रेणी के अंतर्गत होगा? विकसित देश के श्रेणी में रहेगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ख सही होगा। सतत विकास का उद्देश्य क्या है? विकास केवल अपने लिए, विकास केवल दूसरों के लिए, विकास वर्तमान के लिए एवं आने वाली पीढ़ी दोनों के लिए, विकास केवल आने वाली पीढ़ी के लिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, विकास वर्तमान के लिए भी और आने वाली पीढ़ी दोनों के लिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ग सही होगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपके सामने की निम्नलिखित में से किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? निम्न में से किस देश की राज्य साक्षरता दर सबसे अधिक है? पंजाब, बिहार, केरल या उड़ीसा? तो इनमें से राइट होगा केरल, ये आपको याद रखना है। राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है केरल के अंदर, तो ऑप्शन नंबर ग सही होगा केरल, ये आपको याद रखना है। जब यदि किसी देश की प्रति व्यक्ति आय पाँच सौ रुपया है और जनसंख्या पाँच हजार रुपया है, तो उस देश की कुल आय निम्न में से कौन सी होगी? यदि एक देश की प्रति व्यक्ति आय पाँच सौ रुपया है और जनसंख्या पाँच हजार है, तो देश की कुल आय निम्न में से कौन सी होगी? तो 500 के साथ अगर जनसंख्या है यहाँ पर 5000 और प्रति व्यक्ति आय है 500 रुपया, तो 5000 के साथ 500 अगर गुना कर देते हैं तो कितना हो जाएगा? पाँच पच्चे पच्चीस, और यहाँ पर तीन जीरो, यहाँ पर दो जीरो, पाँच जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर क में जो लिखा हुआ है 25 लाख, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, गुना करना है आपको। नेक्स्ट आपके सामने है कि निम्न में से कौन से क्रियाकलाप द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं, इनमें से राइट होगा यहाँ पर क्या पूछा है कि द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत तो प्राकृतिक उत्पादकों, उत्पादों को विनिर्माण के द्वारा बदला जाता है। द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है कि प्राकृतिक जो भी उत्पाद होते हैं उनको विनिर्माण के द्वारा बदला जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ख आपका यहाँ पर राइट होगा। प्रचंड बेरोजगारी का मतलब ऐसी स्थिति से है जहाँ लोग बेरोजगार हैं, नियोजित है लेकिन कम वेतन अर्जित करते हैं, नियोजन है लेकिन उत्पाद उत्पादकता शून्य है और वर्ष के कुछ महीनों में बेरोजगार है। देखिए प्रच्छन्न बेरोजगारी, प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब ऐसी स्थिति है जहां लोग नियोजित है लेकिन उत्पादकता जो है आपका शून्य है, तो ऑप्शन नंबर ग सही होगा। चौदह तथा पंद्रह वर्ष की आयु में स्कूल जाने वाले कुल बच्चों का उस आयु वर्ग के कुल बच्चों सात प्रतिशत क्या कहलाता है? चौदह से लेकर चौदह तथा पंद्रह वर्ष के आयु के स्कूल जाने वाले कुल बच्चों का उस आयु वर्ग के कुल बच्चों के साथ प्रतिशत क्या कहलाता है? साक्षरता दर, सकल उपस्थिति अनुपात, निवल अनुपस्थिति अनुपात और निवल उपस्थिति अनुपात। तो इसका जो राइट होगा यहाँ पर निवल उपस्थिति अनुपात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क सही होगा। नेक्स्ट है यहाँ पर संगठित संगठित क्षेत्र का सही अर्थ चुने। संगठित क्षेत्र का सही अर्थ चुने। यह उन उद्यमों को शामिल किया जाता है, करता है जहां रोजगार की शर्तें नियमित है। संगठित क्षेत्र का सही अर्थ होगा यह उन उद्यमों को शामिल करता है जहां रोजगार की शर्तें नियमित है, जहां रोजगार की शर्तें नियमित है। संगठित क्षेत्र का यह अर्थ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है कि कौन से क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है? कौन से क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है? आपको याद रखना है तृतीयक क्षेत्र, तृतीयक, ठीक है, तृतीयक क्षेत्र को जो है सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ग सही होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी के पास यह वीडियो पहुंच सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सेट वन, सेट टू और सेट फोर तीनों वीडियोस के लिंक है, एक एक करके सभी को देखिएगा। और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र से। नेक्स्ट है आपके सामने सत्ता की साझेदारी के क्षैतिज वितरण के अंतर्गत कौन शामिल है? सत्ता की साझेदारी के क्षैतिज वितरण के अंतर्गत कौन शामिल है? केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार। ऑप्शन ख में है हित समूह, दबाव समूह, राजनीतिक दल।
और ऑप्शन ग में है विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और घ में है सामाजिक समूह, भाषाई समूह, धार्मिक समूह। तो इसका जो राइट होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ग होगा, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो ब्रुसेल्स के अंदर। ये आपको याद रखना है, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? ब्रुसेल्स के अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पर सामुदायिक सरकार किस देश से संबंधित है? श्रीलंका, बेल्जियम, भारत, जर्मनी। सामुदायिक सरकार किस देश से संबंधित है? तो इनमें से राइट होगा यहाँ पर बेल्जियम हो जाएगा। नेक्स्ट है बेल्जियम में डच भाषा बोलने वालों की आबादी कितनी प्रतिशत है? बेल्जियम में डच भाषा बोलने वालों की आबादी कितनी प्रतिशत है? 59 परसेंट, ये आपको याद रखना है, 59। नेक्स्ट है यहाँ पर सत्ता की साझेदारी के ऊर्ध्वाधर वितरण के से निम्न में से कौन संबंधित है? सत्ता की साझेदारी के ऊर्ध्वाधर वितरण से निम्न में से कौन संबंधित है? विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार, साम, सामाजिक समूह, भाषाई समूह, धार्मिक समूह, दबाव समूह, राजनीतिक दल, सामाजिक आंदोलन। तो यहाँ पर देखिए सत्ता की साझेदारी बोला है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ख सही होगा, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार, ऑप्शन नंबर ख सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इनमें से कौन संघ सूची का विषय है? संघ सूची का विषय है, इनमें से कौन संघ सूची का विषय है? तो प्रतीक्षा, प्रतीक्षा, विदेशी मामले और बैंकिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ख, प्रतीक्षा, विदेशी मामले और बैंकिंग। हमारे देश में राजभाषा हिंदी को बोलने वालों का प्रतिशत कितना है? हमारे देश में राजभाषा हिंदी को बोलने वालों का प्रतिशत कितना है? तो आपको याद रखना है चालीस प्रतिशत। हिंदी को बोलने वालों का प्रतिशत कितना है? चालीस प्रतिशत। नेक्स्ट है आपके सामने, भारत की अनुसूची भाषाओं में झारखंड की कौन सी भाषा शामिल है? भारत की अनुसूचित भाषाओं में झारखंड की कौन सी भाषा शामिल है? संथाली। कौन सी भाषा? संथाली भाषा। नेक्स्ट आपके सामने कि पंचायतों में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है? पंचायतों में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है? पचास प्रतिशत। पचास प्रतिशत ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। भारत में वास्तविक विकेंद्रीकरण विकेंद्रीकरण की दिशा में एक बड़ा कदम उठाया गया है। यहाँ पर ऑप्शन में है उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे। तो इसका जो राइट होगा उन्नीस सौ बानवे हो जाएगा, नाइनटीन नाइनटी टू ये आपका राइट होगा, ठीक है। तो ये थे चालीस वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए, इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करके रखिए।